आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए साबूदाने के पराठे और पूड़ी की रेसिपी। अभी नवरात्र के व्रत भी चल रहे हैं। अगर आपने कभी साबूदाने के पराठे या फिर पूड़ी नहीं खाए हैं तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। और सबसे खास बात यह है कि इसे बनाने के लिए हमें पहले से कोई भी तैयारी नहीं करनी है, फिर भी ये एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट पूड़ी बनकर तैयार होंगी। तो चलिए जल्दी से आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में।
तो सबसे पहले हम गैस पर एक पैन रखेंगे और उसमें हम डालेंगे एक कप साबूदाना। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का साबूदाना लिया है। आज की पूड़ी या पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम साबूदाने का आटा तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम पहले थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इसे एक दो मिनट के लिए इसी तरीके से लगातार चलाते हुए भून लेना है। अगर आप इसे डायरेक्ट पीसेंगे तो ये अच्छे से नहीं पीसेगा, इसका अच्छा सा आटा तैयार नहीं होगा। इसलिए आप इसे पहले एक दो मिनट के लिए गैस पर इस तरीके से भून लें, जिससे कि इसमें जो भी नमी होगी वो निकल जाएगी और इससे एक महीन पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है, ये अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और साबूदाने को एक प्लेट में निकाल लेंगे। साबूदाने को पीसने से पहले हमें इसे अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो यहाँ पर एक प्लेट में मैंने इसे निकाल लिया है, ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम मिक्सी का एक जार लेंगे और जो साबूदाना हमने अभी तैयार किया है पूरा इसमें डाल देंगे। इसे हमें अच्छे से पीसकर इसका एक महीन पाउडर तैयार करना है। तो यहाँ पर जो साबूदाना है पूरा का पूरा मैं इस जार में डाल देती हूँ और इसे अच्छे से चलाकर इसका एक पाउडर तैयार कर लेती हूँ। अब यहाँ पर हमने एक बर्तन में छलनी लगा देंगे और जो हमने साबूदाना पीसा है उसे हम अच्छे से छान लेंगे। छानने से क्या होगा, अगर इसमें कोई मोटा कट रह गया होगा तो वो छनकर अलग हो जाएगा। इसका एक महीन पाउडर तैयार हो जाएगा, जिससे कि हमारी पूड़ियाँ और पराठे जो है वो बहुत अच्छे से बनेंगे। तो ये देखिए, इसे मैंने अच्छे से छान लिया है। इसमें जो थोड़ा बहुत मोटा पार्ट है उसे हम अलग कर देंगे। यहाँ पर हमारा साबूदाने का आटा बनकर तैयार है। आप चाहो तो इस आटे को स्टोर भी कर सकते हो। इसे एयरटाइट कंटेनर में भरकर एक महीने तक स्टोर कर सकते हो। जब आपको यूज़ करना हो तब इसे आप यूज़ करें। तो अब हम इस आटे में डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। यहाँ पर मैंने आलूओं को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। हमारे पराठे और पूड़ी अच्छे से फूले, इसके लिए आपको आलूओं को कद्दूकस करके ही डालना है, नहीं तो इसमें मोटे कट रह जाएंगे जिसकी वजह से वो फूल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, सेंधा नमक जो कि व्रत में खाया जाता है। इसी के साथ आधा छोटा चम्मच के करीब हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर जीरा डाला है। अगर आप व्रत में हरी मिर्च और हरा धनिया खाते हैं तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, बस आपको ध्यान ये रखना है कि बारीक कट करके ही डालें। अब पहले आलू के साथ आटे को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमें ये पता चले कि हमें इसमें कितना पानी डालना है। तो यहाँ पर मैंने आलूओं के साथ आटे को अच्छे से मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से गूंथेंगे। हमें इसमें एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी डालते जाएंगे और इसे एक सा करते जाएंगे। हमें इसका एक ऐसा आटा तैयार करना है जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो ताकि साबूदाना अच्छे से फूल सके।
अगर आटा सॉफ्ट नहीं होगा तो उसकी पूड़ी या पराठे अच्छे नहीं बनेंगे, वो टाइट हो जाएंगे, इसलिए हमें इसका एक मुलायम आटा तैयार करना है। धीरे धीरे करके आप इसमें पानी डालेंगे और इसे एक सा करते जाएंगे। इसमें कम से कम पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा, तभी ये आटा इस तरीके से सॉफ्ट लगकर तैयार होगा। तो अभी हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं ताकि साबूदाना अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं और ये देखिए आटा कितना टाइट हो चुका है। तो हमें इसे फिर से थोड़ा सा पानी डालकर एक सा करना है क्योंकि टाइट आटे की पूड़ियाँ अच्छी नहीं बनेंगी। इसे हमें हल्का सा सॉफ्ट करना है, तो थोड़ा सा पानी हम इसमें और डालेंगे और इसे एक बार हम अच्छे से एक सा करेंगे। अगर आटा बहुत ज़्यादा टाइट होगा तो पूड़ियाँ या पराठे फट जाएंगे बेलते समय, इसलिए इसे सॉफ्ट रहना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से चिकना कर लिया है, ये एक सा हो चुका है। तो जब आप आटे को लगाएंगे तो आपको हाथों से फील हो जाएगा कि आटा एकदम सॉफ्ट है या नहीं। इस तरीके का आटा लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने एक सूखा आटा ले लिया है जो कि राजगिरी आटा है। आप व्रत का कोई भी आटा ले सकते हैं जिसमें आप लपेट कर इसे बेल सकें। तो यहाँ पर मैंने एक लोई ली थी जिसे मैंने सूखे आटे में लपेट कर इस तरीके से बेलना शुरू किया है। ये बहुत आसानी से बेल जाता है। अगर आपको लगे कि ये चिपक रहा है तो आप फिर से आटे को लगा लें और इसे अच्छे से बेलें। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पतला बेला है। अगर आपसे ये ना बेले तो आप इसे मोटा भी बेल सकते हैं, लेकिन आप इसे ज़्यादा मोटा ना करें। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने काफ़ी पतला बेला है और इस तरीके का एक ढक्कन लिया है जिससे कि हम इसे एक सा शेप में कट कर सकें। क्योंकि हमने यहाँ पर साबूदाने का यूज़ किया है तो ये किनारों से थोड़ा सा फट जाता है। अगर आपको एक सी शेप चाहिए तो इस तरीके से किसी ढक्कन से कट कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमने एक पराठे को बेल कर तैयार कर लिया है। अब मैंने गैस पर एक पैन रखा है जिसमें हम इसे डाल देंगे। अब इसे हम हल्का सा सिकने देंगे एक साइड से। जैसे ही आपको लगे एक साइड से हल्का सा सिक चुका है, इसे हम पलट देंगे और इसके ऊपर हम घी लगा देंगे। आप घी की जगह पे ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो एक साइड से घी लगाने के बाद हम इसे फिर से पलट देंगे और दूसरी साइड भी हम इस पे अच्छे से घी लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों साइड अच्छे से घी लगा दिया है। अब हम इसे तब तक सेकेंगे जब तक कि ये दोनों साइड से अच्छे से सिक ना जाए, इस पे अच्छा सा कलर ना आ जाए। तो जब इस तरीके से आप दबा दबा कर सेकेंगे तो आप देखेंगे कि पराठा फूलता भी है। तो यहाँ पर एक पराठा सिक कर तैयार है। अब इसी तरीके से हम दूसरा भी डालेंगे और इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। इस पर हम फिर से घी लगा देंगे, दूसरी साइड से भी हम घी लगा देंगे और घी लगाकर हम दबाते हुए इसे दोनों साइड से सेक लेंगे। ये पराठे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर दूसरा पराठा भी तैयार है। इसी तरीके से हम बाकी के भी बना लेंगे। अब बचे हुए आटे से हम पूड़ियाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए थोड़ी सी छोटी लोई लेंगे और इस पर हम फिर से आटा लगाकर इसे बेलेंगे। तो पराठे के लिए हमने बड़ी लोई ली थी, यहाँ पर हम पूड़ी बेल रहे हैं तो इसके लिए हम छोटी सी लोई लेंगे और इसे इस तरीके से बेल लेंगे। अब पूड़ी हमारी दिखने में बिल्कुल एक सी लगे उसके लिए हम एक कटोरी लेंगे और इस तरीके से हम उसे कट कर लेंगे, इससे कि हमारी एक सी एक सी पूड़ी बनकर तैयार होंगी।
अब यहाँ पर मैंने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। यहाँ पर ऑयल अच्छे से गर्म है। अब हम इसमें पूड़ियाँ डालेंगे और आप देख सकते हैं जैसे ही पूड़ी को हमने हल्का सा दबाया, पूड़ी अच्छे से फूल गई है। एकदम फूली फूली पूड़ी बनकर तैयार होंगी। यहाँ पर मैं दूसरी भी डाल देती हूँ और जैसे ही ये सिककर ऊपर आएगी ये भी अच्छे से फूल जाएगी। इस तरीके से हल्का सा पलटा आप इस पर लगाते जाएं और ये देखिए दूसरी पूड़ी भी फूलकर तैयार है। अब इन्हें हम पलटते हुए दोनों साइड से क्रिस्पी कर लेंगे। यहाँ पर एक पूड़ी सिक चुकी है, इसे हम निकाल लेंगे और दूसरी को हम पलट देंगे। इसी तरीके से पलटते हुए हमें बाकी की सभी पूड़ियों को सेक कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी की सभी पूड़ियाँ फूलती जा रही हैं, एकदम फूली फूली पूड़ियाँ बनकर तैयार होंगी। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो बाकी की पूड़ियों को भी हम इसी तरीके से सेक कर तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए साबूदाने की गर्मा गर्म पराठे और पूड़ियाँ बनकर तैयार हैं। तो मैं इस तरीके से हाथ में लेकर दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं पराठे कितने मुलायम बने हैं। बाद तक ये पराठे मुलायम बने रहते हैं। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएंगी। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.